Hello friends, welcome to Anupam creations. आज मैं आपके साथ डबल कलर की एक बहुत ही खूबसूरत सी design शेयर कर रही हूँ। ये बहुत खूबसूरत design है और बनाने में भी बहुत ही इजी है। ये टू फंदों की design है, इसलिए इस design को बनाने के लिए जब हम फंदे डालेंगे वो टू के मल्टीपल्स में डालेंगे और वन फंदा एक्स्ट्रा रखेंगे। यहाँ पर मैंने फिफ्टीन फंदे डाले हैं। ये फोर रो की बुनाई है और जब हम इस design को दोबारा डालेंगे तो इस design की जगह चेंज हो जाएगी। ये देखिए यहाँ पर ये जगह चेंज हो गई है, तो ये फोर रो की जगह एट रो की design कहलाएगी। इस design में एक कलर के ऊन से टू रो बिनी जा, जाती हैं। ये यहाँ पर बेस कलर है और ये सेकंड कलर है। अब हम design बनाना स्टार्ट कर रहे हैं। design की फर्स्ट रो जो कि राइट साइड से है, बेस कलर से हम स्टार्ट करेंगे और इस रो को हम पूरा सीधा सीधा बुनेंगे। design की फर्स्ट रो जो कि राइट साइड से है, सीधे सीधे फंदों से बनाई जाएगी। फर्स्ट रो को हम पूरा सीधे सीधे फंदों से बनाएंगे। बहुत ही इजी design है, इसे आप किसी भी निटिंग प्रोजेक्ट में डाल सकती हैं। वैसे ये बच्चों के स्वेटर, कोटी और बच्चों के टोपी, मफलर सब में बहुत ही अच्छी लगेगी। ये हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है जो कि मैंने सीधे सीधे फंदों से बनाई है। अब हम design की सेकंड रो पर हैं। design की सेकंड रो भी बहुत ही सिंपल है, इसे आप आसानी से आंख बंद करके बना सकते हैं। design की फर्स्ट रो और सेकंड रो बहुत ही सरल है। दोनों ही रो को हमें सीधे सीधे फंदों से बनाना है। design की सेकंड रो जो कि बैक साइड से है, सीधे सीधे फंदों से बनाई जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबाएं जिससे कि आपको मेरे वीडियो की सारी नोटिफिकेशन समय से मिल सके। अगर आपको ये design पसंद आती है या और भी design पसंद आती हैं तो आप उसे प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और अपने साथियों के साथ शेयर करना ना भूलें। ये हमारी सेकंड रो भी कंप्लीट हो गई है। अब हम design की थर्ड रो पर हैं। design की थर्ड रो और फोर्थ रो design की मेन रो हैं। बहुत ही सरल है, आप आसानी से बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा हम सेकंड कलर जो है इससे सीधा बुन लेंगे। आप इसे मल्टी कलर में भी आसानी से बना सकती हैं। सेकंड कलर हमने ले लिया है, एक फंदा सीधा बुन लिया है। इसके बाद एक फंदा हम स्लिप करेंगे।
सीधा फंदा हमें इस तरह से नहीं बुनना है, केवल किनारे वाले फंदे हमें सीधा जैसे बुनते हैं उस तरह से बुनना है। अब बीच में सीधे फंदे कैसे बुनने हैं ये ध्यान से देखिएगा। ये हमारा फंदा है, इसके नीचे ये जो होल है यहाँ पर सिलाई डाल करके हम सीधा फंदा बुनेंगे इस तरह से। एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर इसी तरह से सीधा फंदा बुनेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से एक फंदा स्लिप करना है और एक फंदा सीधा बुनना है। सीधा फंदा किस तरह से बुनना है, जो फंदा है उसके नीचे जो होल है उस होल में सिलाई डाल करके सीधा बुनना है। इस तरह से हम सीधा फंदा बुनते चले जाएंगे। बहुत ही खूबसूरत design है और बहुत ही आसान design है। इसे आप अगर बिगनर्स भी हैं तो भी आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। ये हमारी इस तरह से first row third row complete हो गई है। ये थर्ड रो मैंने कंप्लीट कर ली है। हम design की फोर्थ रो पर हैं। जो स्लिप किया हुआ फंदा है उसे स्लिप कर लेंगे, उनको पीछे ले जाएंगे, बुने हुए फंदे को हम सीधा बुन लेंगे, उनको अपनी तरफ आगे लाएंगे, स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे, उनको पीछे ले जा करके बुने हुए फंदे को बुन लेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करना है और बुने हुए फंदे को सीधा बुनना है। पूरी रो इसी तरह से बना करके हमें कंप्लीट कर लेनी है। ये हमारी फोर रो कंप्लीट हो गई है। एक बार design बन गई है, लेकिन अब जब हम दूसरी बार design बनाएंगे तो design की जगह चेंज करेंगे। कैसे चेंज करेंगे ध्यान से देखिएगा। design की फिफ्थ रो हम बेस color से पूरा पूरी रो सीधे सीधे फंदों से बनाएंगे। इस तरह से सीधे सीधे फंदों से फिफ्थ रो बनाई जाएगी। design की सिक्स रो बैक साइड से सीधे सीधे फंदों से बनाई जाएगी। अब हम design की सेवेंथ रो पर हैं। design की जगह चेंज हो जाएगी। पहले मैंने पहला वाला फंदा सेकंड color से बुना था, इस बार हम पहला फंदा स्लिप कर लेंगे। ये हम स्लिप कर लेंगे और इसके बाद वाला फंदा हम सेकंड color से बुनेंगे। किस तरह से बुनेंगे सीधा मैं आपको फिर से बताती हूँ। ये फंदा है, इसके नीचे जो ये होल दिखाई दे रहा है यहाँ पर सिलाई डाल करके एक फंदा सीधा बुन लेंगे। ये इस तरह से स्लिप कर देंगे, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर इसी तरह से सीधा फंदा बुनेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। एक फंदा बुनना है सीधा और एक फंदा स्लिप करना है, ये इस तरह से। फिर से ध्यान से देखिए, इस तरह से नीचे से फंदा बनाना है और इसके बाद वाला फंदा स्लिप करना है। फंदे के नीचे से जो होल है वहाँ से फंदा सीधा बनाना है और इसके बाद फंदे को स्लिप करना है। पूरी रो हमें इसी तरह से। हम एट्थ रो पर हैं जो कि बैक साइड से है। बुने हुए फंदे को हमें सीधा बुनना है, उनको अपनी तरफ आगे करके स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करना है।
फिर ऊन पीछे करके बुने हुए फंदे को सीधा बुनना है और ऊन आगे करके स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करना है। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। इसे देखिए, बुने फंदे को हमें बुनना है और ऊन को आगे करके स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करना है। फिर ऊन पीछे करके बुने फंदे को बुनना है और ऊन आगे करके स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करना है। यहाँ पर हमारी एट रो कंप्लीट हो चुकी हैं। इस तरह से उभरी हुई design दिखाई देती है। आप इसको किसी भी निटिंग प्रोजेक्ट में बन आसानी से बना सकती हैं। तो फिर फ्रेंड्स, मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, एक नई design के साथ। तब तक के लिए Jai Mata Di.